चलो दोस्तों, हम aiims गोरखपुर के बारे में जानते हैं। aiims गोरखपुर वैसे इलेवेंथ रैंक पे है और आप लोग अभी आगे हमारे वीडियो में और सारी चीज़ें इसके बारे में जानेंगे, क्या-क्या सुविधाएं हैं, क्या-क्या कुछ है, यहाँ के लोग कैसे हैं। और रेलवे स्टेशन से लेकर आपको aiims गोरखपुर के अंदर तक आपको सब कुछ बताने वाले हैं, क्या-क्या है क्या नहीं। तो आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा चैनल को और सब्सक्राइब, अ, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। जो नए हों वो ज़रूर सब्सक्राइब करें, पुराने तो सब्सक्राइब किए ही होंगे। और, अ, अंत तक वीडियो देखिएगा, आपको बहुत सारी चीज़ मिलते, मिलने वाली हैं। जो भी एम्सोनियन बनना चाहते हैं, जो एम्स अपना पाले हुए हैं, वो ज़रूर देखें वीडियो, उनको बहुत सारा motivation मिलेगा शायरी के रूप में और बहुत सारी अच्छी चीज़ें आपको मिल जाएंगी इस वीडियो में। तो शुरू करते हैं। और हाँ, इसके पहले आपको बता देने, ये वीडियो हमारे एक फ्रेंड ने बनाया है जिनका इस बार एडमिशन हुआ है aiims गोरखपुर में, तो उन्होंने हमको बना के दिया, इसके लिए उनका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। और चलो फिर शुरू करते हैं। हाँ, ये रेलवे स्टेशन गोरखपुर है और ये विश्व का सबसे लंबा रेलवे स्टेशन है। इसकी जो लंबाई है, अगर फीट में बात करें तो चार हज़ार चार सौ तिरासी फीट इसका फीट लंबा रेलवे स्टेशन है ये। और साथ में अगर इसका हम मीटर में बात करें तो तेरह सौ छाछठ दशमलव तीन तीन मीटर अगर इसको कन्वर्ट करेंगे यार मीटर में, तो ये विश्व का सबसे लंबा रेलवे स्टेशन गोरखपुर है। ये हम यूपी वालों के लिए गर्व की बात है कि हमारे राज्य में गोरखपुर पड़ता है, जो सबसे विश्व का सबसे लंबा रेलवे स्टेशन है। और <clears throat> आजकल ट्रेंड चल रहा है यूपी में का बा, तो ये आप सब देख सकते हैं कि यूपी में ई बा या यूपी में सब बा, और यूपी में बहुत कुछ है जो आप लोगों से अनजान नहीं है, आप सब लोग जानते हैं। तो यूपी एक ऐसा राज्य है जहां सब कुछ मिलने वाला है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई ऐसा चीज़ नहीं है जो यहाँ पैदा ना होता हो, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो यहाँ मिलता ना हो। और यहाँ तक कि लड़ाई मार भी बहुत होता है, तो सब कुछ मिलेगा आपको, झगड़ा बवाल, अच्छाई बुराई, जो आपको चाहिए वो आप यूपी में ला ले सकते हैं। जनसंख्या की दृष्टि से यूपी तो सबसे बड़ा राज्य है ही, और क्षेत्रफल में भी कम नहीं है, एक दो से शायद पीछे होगा, मुझे इतना करेक्ट पता नहीं है। और यूपी में आप लोग देख सकते हैं कि हमारे राम भगवान और कृष्ण भगवान यहीं पर पैदा हुए हैं। और आप इस गोरखपुर का रेलवे स्टेशन की खूबसूरती देख सकते हैं। यहाँ हमेशा भीड़ लगी रहती है, चाहे रात हो और चाहे दिन हो। ये सुबह साढ़े तीन बजे का फ़ोटो है, लेकिन देखिए आप लोग कितनी सारी भीड़ है यहाँ पे रेलवे स्टेशन पे, क्योंकि यहाँ पर हर तरफ की गाड़ियाँ आपको मिलती रहती हैं समय समय पर, इसलिए ज़्यादा यहाँ पर क्राउड रहता है।
ये गोरखपुर रेलवे स्टेशन पे कुछ मूर्तियाँ रखी हुई हैं और कोई बहुत सारी खूबसूरती है यहाँ पे। ये वेटिंग रूम है और देख सकते हैं आप सब, बहुत अच्छा बना हुआ है यहाँ पर। ये मेन ये मेन एंट्रेंस है शहर की तरफ, जिधर से हम रेलवे स्टेशन को जाते हैं और आप रिजर्वेशन करवा सकते हैं, यहाँ पर टिकिंग, टिकट बुकिंग करवा सकते हैं, टिकट ले भी सकते हैं। तो ये पीछे का सीन है, आपको आप लोग देख सकते हैं। रास्ता देखते रहिए, तब तक हम आपको बहुत सारी चीज़ बता देते हैं जो आप लोग नहीं जानते होंगे aiims गोरखपुर के बारे में। तो आप लोग रास्ता देखते रहिए और हम आपको बहुत सारी चीज़ बताते हैं aiims गोरखपुर के बारे में। देखिए, इसमें टोटल 50 सीट्स हैं, जो जब खुला था 50 सीट थी। ऐसा माना जाता था कि, कि 100 किया जाना था, क्योंकि ऐसा नोटिस आया था, ऐसा नियम आया था कि 100 सीट से नीचे होंगी तो ऑपरेशनल नहीं होगा। तो हो सकता है सीट बढ़ गई हो अब। और ये इसका अगर aiims में रैंक देखा जाए तो इलेवेंथ रैंक पे आती है, इलेवेंथ रैंक पर aiims गोरखपुर आपका आता है। अगर इसका बात किया जाए तो यहाँ पर फ्री वाईफाई है ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, यानी कि आपको फ्री वाईफाई मिलेगा हॉस्टल में, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी वाईफाई रिलेटेड। अगर आप आसपास के लोगों से डरते हैं गोरखपुर, तो आप समझ लीजिए कि यहाँ के जो लोग हैं वो 83.9% एजुकेटेड हैं, यानी कि 83.9% लिटरेसी रेट है, जो कि काफ़ी है, यानी कि यहाँ के लोग जो हैं पढ़े लिखे हैं। साथ में अगर यहाँ पर देखा जाए तो 300 beds हैं और 14 ऑपरेशन थिएटर हैं जहाँ पर ऑपरेशन होते हैं और 300 beds हैं। अगर बात किया जाए एयरपोर्ट की तो यहाँ से 8 किलोमीटर की दूरी पर एयरपोर्ट है। और अगर आपको हॉस्टल चाहिए तो आपको हॉस्टल सिंगल भी मिल जाएगा और आपको डबल भी मिल जाएगा हॉस्टल। साथ में अगर इसका लागत देखा जाए कि aiims गोरखपुर कितने रुपए में बनकर तैयार हुआ है, तो इसका जो टोटल कास्ट एस्टिमेटेड है अप्रॉक्स वो है सत्रह सौ उनचास करोड़ रुपए, यानी कि सत्रह सौ उनचास करोड़ रुपए में आपका aiims गोरखपुर बन के तैयार हुआ है अप्रॉक्सीमेटली। इससे हो सकता है कुछ ज़्यादा ही लगा हो। और अगर देखा जाए कितने एरिया में aiims गोरखपुर फैला हुआ है, तो ये जो एग्जैक्ट डाटा है वो है 42.326 हेक्टेयर में बना हुआ है। लगभग 43 हेक्टेयर्स में aiims गोरखपुर आपका बना हुआ है। तो काफ़ी बड़ा बना हुआ है और बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ की जो अच्छी हैं, और aiims तो अपने आप में अच्छा होता है। तो aiims गोरखपुर को चूज करना एक बहुत ही अच्छा विकल्प है लड़कों को जिनको ओल्ड aiims नहीं मिले। अगर आप किसी और aiims को चूज करेंगे तो इतना फैसिलिटी नहीं मिलेगी आपको। ये बहुत ही अच्छा है अनदर न्यू aiims से।
That's it. अब हम सीधे ले जाएंगे आपको कैंपस की तरफ, कैंपस का डे दिखाएंगे, डे का व्यू, उसके बाद में नाइट का व्यू दिखाएंगे। तो आप लोग देखते रहिए, आपको ज्ञान ज़रूर मिलता जाएगा। आपको शायरी से मोटिवेट करेंगे, आपको हर एक तरीके से मोटिवेट करेंगे कि आप लोग पढ़ने में लगे, आप लोग मेहनत करें और ये नज़ारा ज़रूर देख पाए। एक शायरी यहाँ पर फिर मार ही देते हैं। देखिए, इन रास्तों का तलाश सबको है पर मिलता उनको है जो इनके हकदार हों। मिलेगा तुमको भी ज़रूर अगर तुम्हारे सपने आसमान हो। अगर है आपका सपना aiims पाना तो रख लो संभाल कर इन ख्वाबों को, ये बिखर भी सकते हैं। रख लो संभाल कर इन ख्वाबों को, ये बिखर भी सकते हैं, लेकिन अगर संभाल लिया तुमने तो ये सपने एक दिन निखर भी सकते हैं। से आपको डे विजन दिखाते हैं। देखिए कैंपस है, काफ़ी बड़ा है, इसलिए पूरा वीडियो नहीं है क्योंकि अधिकांश अंदर जाए नहीं देते हैं, अलाउ नहीं करते हैं पहले। केवल aiims का आपको अंदर का वीडियो बहुत ही कम मिलता है क्योंकि ये अंदर शूटिंग नहीं करने देते हैं जल्दी, तो बाहर बाहर का वीडियो है और एक दो जगह का अंदर भी है, तो आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। देखिए कितना खूबसूरत नज़ारा है, ऐसा मज़ा आ जाएगा यार पढ़ने में यहाँ तो। लगे रहिए आप सब। मैं तो भाई साहब अब MBBS करूँगा, aiims से नहीं कर पाऊँगा लेकिन कहीं ना कहीं से करूँगा। लेकिन आप सब लोग पढ़ते रहिए और मेहनत करते रहिए इन खूबसूरत नज़ारों के लिए और इन पे ही फिदा होइए। कोई गर्लफ्रेंड, कोई बॉयफ्रेंड कोई नहीं होगा, सब कुछ यहीं पर छूट जाना है। सब मोह माया है, इसलिए सब मोह माया को छोड़ के अपनी मोह माया में लग जाइए, यानी कि अपने प्यार में लग जाइए। आपका प्यार यही आपका कॉलेज है और आपको जिस दिन ये आपका प्यार मिल गया उस दिन आपका वो वाला प्यार भी मिल जाएगा। तो आप लोग एक ही प्यार के पीछे भागिए, मेडिकल कॉलेज। अगर आप मेडिकल कॉलेज के पीछे भागेंगे तो आपका प्यार आपके पीछे भागेगा। आप अपने प्यार के भी पीछे भागेंगे, तुम्हारा प्यार तुम्हारे पीछे आएगा। तो आप लोग लगे रहिए और पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए और ऐसे वीडियो देखते रहिए जिससे आपको motivation मिल सके, जिससे आपको जानकारी मिल सके। अगर जानकारी ज़रा सा भी अच्छी लगी होगी मेरी तो आप लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे कॉलेजों का रिव्यू देने वाला हूँ मैं, तो उसका भी बनाने वाला हूँ वीडियो। आप देख सकते हैं ये सामने बिल्डिंग्स जो है, ये मेन बिल्डिंग है, यहाँ पर एडमिशन होना है आपका। और ये यहाँ पर aiims अब लगभग तिरालीस एक हेक्टेयर में फैला हुआ है, तो काफ़ी लंबा बना हुआ है, काफ़ी चौड़ा बना हुआ है। आपको एक जगह सब कुछ नहीं मिलने वाला है, आपको जाना पड़ेगा। तो बहुत अच्छा बना हुआ है, बहुत इलेवेंथ रैंक पे है, तो रैंकिंग भी इसकी बहुत ही अच्छी है। तो आप लोग अपना चूज कर सकते हैं कि हमको कहाँ चूज करना है। आप अपनी जानकारी की कुछ अंदर का व्यू है, आप लोग देख सकते हैं। अंदर की फिनिशिंग भी अच्छी है, बैठने का लायक, और अंदर भी काफ़ी जगह है क्योंकि काफ़ी सकते हैं। यहाँ पर वेरिफिकेशन हो रहा है, लड़के सब बैठे हुए हैं।
इन खूबसूरत नज़ारों को देखकर बस यही लगता है कि काश हम भी वहाँ होते और आप सब भी वहाँ होते। तो एक बात ज़रूर याद रखना, मैं तो हारा पर तुम न हारना, मैं तो हारा पर तुम न हारना, अपने सम, अपने सपनों को अपने आप संभालना। मैं तो हारा पर तुम न हारना, अपने सपनों को अपने आप संभालना। मिलेगी मंजिल खुद ब खुद एक दिन, मिलेगी मंजिल खुद ब खुद एक दिन। सीख गए जो मुश्किलों को हराना, सीख गए जो मुश्किलों को हराना। भाई लोग, आप सब लगे रहिए, ऐसी शाम देखने के लिए कई शामें कुर्बान करनी पड़ती है। तो आप अगर ऐसी शाम देखना चाहते हैं, अगर आप अपने ड्रीम कॉलेज में एडमिशन चाहते हैं, आपको एम्स चाहिए, आपको aiims गोरखपुर चाहिए, आपको एम्स रायबरेली चाहिए, आपको देवघर चाहिए, नागपुर चाहिए, बिलासपुर चाहिए, aiimsdelhi चाहिए, तो आपको लगातार मेहनत करते रहना होगा। देख लीजिए, ये शाम पाने के लिए बहुत ही मेहनत लगती है। जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे तब तक आप एम्स नहीं पा पाएंगे, क्योंकि 2022 में एम्स का कट ऑफ और ज़्यादा जाने वाला है। इस बार जो कट ऑफ गया है उससे कहीं ज़्यादा जाने वाला है, क्योंकि सभी लड़के समझ चुके हैं कि AIIMS are better than any other college. तो एम्स को अब लड़के प्रिफर कर रहे हैं, इसीलिए एम्स का कट ऑफ दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। तो आप सब लोग अभी से मेहनत करिए, कोई टाइम मत देखिए, जहाँ से शुरुआत हो जाए वहीं से अच्छा है। जब जागो, एक कहते हैं ना, जब जागो तभी सवेरा, तो आप लोग अभी जागिए और अभी से शुरुआत कर दीजिए, आप लोग ज़रूर अपने सपनों को पाएंगे। हारता वही है जो कोशिश नहीं करता है। अगर आप कोशिश कर रहे हैं तो आप कभी हार नहीं सकते हैं। अगर आप कोशिश कर रहे हैं तो आप कभी हार नहीं सकते हैं। अगर आप aiimsdelhi के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आपको गोरखपुर तो गिरते हुए मिल जाएगा। तो आप लोग मेहनत करिए।